क्वेश्चन नंबर सेवन है the product of two consecutive odd numbers is one nine zero four three ठीक है? तो कॉन्जिक्यूटिव odd नंबर्स अगर आप एक नंबर x लोगे तो आपको दूसरा नंबर odd नंबर लेना पड़ेगा तो x प्लस वन नहीं ले सकते आप, क्योंकि अगर एक नंबर आपने फॉर एग्जांपल थ्री लिया तो थ्री प्लस वन करोगे तो four four is not a odd number तो थ्री प्लस टू करना पड़ेगा। तो अगर आप एक x को सपोज आप odd नंबर मान मान रहे हो तो next odd number will be x plus two तो ये दो odd नंबर्स हैं और इनका जो प्रोडक्ट है that will be x into x plus two that is given to you one nine zero four three तो कौन सा नंबर स्मॉलर है? डेफिनेटली x is smaller है so you have to find this smaller number basically ठीक है? तो यहाँ पर क्या करेंगे? This will be x square plus two x is equal to one nine zero four three और इसको आप करेंगे x square plus two x minus one nine zero four three is equal to zero. Splitting of middle terms हैं, श्रीधराचार्य भी लगा सकते हैं। बच्चे यहाँ पर बहुत कंफ्यूज होते हैं, कहते हैं सर ये ये तो इत, इतना इतना इसके बड़े फैक्टर्स आएंगे वन नाइन ज़ीरो फोर थ्री की, तो कैसे? तो आप देख सकते हैं, ठीक है। अगर आप हंड्रेड इंटू हंड्रेड करते हैं तो टेन थाउजेंड आता है, तो ये नंबर उससे भी बड़ा है। अगर आप वन फिफ्टी इंटू वन फिफ्टी करोगे तो वो नंबर, वो फिर one one fifty into one fifty करोगे तो वो one nine zero four three से ज़्यादा आएगा। तो कहीं ना कहीं हंड्रेड और वन फिफ्टी के बीच के दो नंबर्स का प्रोडक्ट हमें देखना है, ठीक है। अगर आप वन ट्वेंटी इंटू वन ट्वेंटी करोगे तो वन ट्वेंटी ट्वेल्व ट्वेल्व ज़ा वन फोर्टी फोर, वो भी छोटा हो रहा है। वन थर्टी करोगे तो thirteen into thirteen one sixty nine, वो भी छोटा हो रहा है। वन फोर्टी करोगे तो fourteen into fourteen will be somehow one ninety six I think, तो वो नंबर बड़ा आ रहा है, ठीक है। इसका मतलब सी यहाँ पर आप, आप कैसे मैं आपको बता रहा हूँ, इसका मतलब वन थर्टी और वन फोर्टी के बीच के नंबर हैं, ठीक है। दो वो जो नंबर्स हैं जिनके मैं प्रोडक्ट लूँगा, थर्टीन इंटू थर्टीन होता है one sixty nine, fourteen into fourteen होता है वन नाइन्टी सिक्स, ये कहीं ना कहीं उन दोनों के बीच का है, ठीक है, अगर आप समझ रहे हो। अब यहाँ पर अब मुझे क्या चाहिए, कहीं ना कहीं दोनों का प्रोडक्ट चाहिए जिसका प्लस माइनस करके ऐसे मैं स्प्लिट करूंगा, ठीक है। तो 135 अगर आप करोगे तो again that number will be less, ठीक है। तो 135 और 135 लास्ट में 3 आना चाहिए, एक हो जाएगा 137 और एक हो जाएगा 139। तो यहाँ पर आप इसको ऐसे स्प्लिट कर सकते हो, see x square plus one thirty nine x minus one thirty seven x. देखो दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा, आई गेट, सॉरी दोनों को सब्ट्रैक्ट, तो अगर if you will take x common तो ये आ जाएगा x प्लस वन थर्टी नाइन, और अगर आप यहाँ से minus one thirty seven common लोगे तो यहाँ से भी फिर से x प्लस वन थर्टी नाइन आ जाएगा इज इक्वल टू जीरो। अच्छा फिर यहाँ पर है तो यहाँ पर आप कॉमन लो इक्वल टू जीरो, तो एक तो x की वैल्यू आएगी minus one thirty nine which is not possible, minus seven और वन थर्टी नाइन, ठीक है।